Hey my YouTube family, I hope आप सभी अच्छे होंगे, हम भी अच्छे हैं। तो मैं यहाँ पे कर रही हूँ पानी गर्म अपने लिए। तो मैं मॉर्निंग में उठ के ना पानी पीती हूँ फर्स्ट ऑफ ऑल। तो बस अब मैं यहाँ पे आ गई थी, मैंने अपना ब्रश कर लिया था। तो अब मैं बना रही हूँ जूस, तो बस उसी की तैयारी कर रही थी। तो अभी बच्चे सोए थे तो उठे नहीं थे, तो सोचा फटाफट बना देती हूँ। तो जैसे ही मैंने ना बनाना स्टार्ट किया तो मुझे ना आवाज़ आ गई कि बच्चे उठ के, तो बस वो भी ना यहाँ पर आ गए थे। तो मैं बस फटाफट से जूस बना रही हूँ। जूस बनाने के बाद मैंने बनाना था बच्चों के लिए दलिया, क्योंकि मैं दलिया क्या करती हूँ ना, मैं कई बार ना दलिया जो है दो तीन दिन के लिए बना के मैं फ्रिज में रख देती हूँ, क्योंकि मॉर्निंग में ना ये फ्रूट के बाद ना कुछ ना कुछ खाते हैं, जैसे जूस पी लेते हैं और साथ ही उसके बाद जो है फ्रूट खाते हैं। उसके बाद ना इनको आधे घंटे घंटे में कुछ ना कुछ खाना होता है। तो कभी ब्रेड बना देती हूँ, कभी एग बना देती हूँ, तो कभी दलिया, कभी खीर, इस तरह से बनाती हूँ। तो मैंने यहाँ पे दलिया को कर दिया है फ्राई। तो इसमें मैंने ना सौंफ और इलायची भी डाल दी है। साथ ही मैं अब इसको जो है पानी डाल के इसमें एक जो है विसल लगाऊंगी। तो एक सीटी के बाद जो है बस इसमें मैं अब जो है दूध डालूंगी और दूध में ही इसको पकाती रहूंगी कम से कम हाफ एन आवर तक। तो यहाँ पे देखो यक्षित बैठा है। नमस्ते कर दे सबको। नमस्ते। क्या खा रहे हो आप? तो इसको ना बहुत पसंद है काजू, बस थोड़ी थोड़ी देर में आता है और मेरे को बोलता है काजू दे दो। ठीक हो आप? ठीक हो? चोट ठीक है आपकी? चोट तो ठीक होगी अब, अब धीरे धीरे जाएगी ना। कर दो यहाँ पे बाय बाय बाय। अच्छा अच्छा बोल दो, Johnny Johnny eating sugar telling lie open your mouth हा हा हा, वेरी गुड। और कैसे करते हो? The wheel on the bus go round and round round and round. आगे और कौन सा बोलते? The people on the bus go round and round all through the town. All कैसे बोलते हो? अच्छा, the horn on the bus go beep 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 all through town. Ding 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 ding, ऐसे बोलते हो आप? अच्छा ऐसे बोलते हो, भूम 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 भ्रूम भ्रूम भ्रूम। और कैसे बोलते हो आप? अच्छा अच्छे भी बोलते हो क्या? अच्छा राउंड एंड राउंड। अच्छा आलोम विलोम कैसे करते हैं?
ऐसे करते हैं आलोम विलोम। अच्छा सॉरी, अच्छा सॉरी कैसे करते हैं? सॉरी ऐसे करते, सॉरी एक हाथ से करते, दोनों हाथों से करते सॉरी। तो, तो ये हो गया है अभी खाने में बहुत ज्यादा बिजी। तो दलिया बन रहा है, मम्मा को दे दो, मम्मा को दे दो, माता जी, माता जी। तो मैं आपको अक्षर से भी मिलाती हूँ। तो दलिया बन रहा है, इसको अभी टाइम लगेगा। तो चलिए मिलते हैं अभी अक्षर से भी।
मैं अच्छे से गाय कैसे आप ठीक हो?
आप, आप ठीक हो?
आप ठीक हो?
आप ठीक हो? आपको पूछ रहे हैं, आप ठीक हो?
आप ठीक हूँ मैं।
आप ठीक हो?
हाँ।
अच्छा, तबीयत ये भी सब ठीक है, सब ठीक है।
आप कैसे हो? आपने खाना खा लिया?
<laughs> हाँ, सबने खाना खा लिया। आपने खाया?
हाँ, मैंने भी खा लिया।
अभी कहाँ खाया आपने? तो जूस पिया है अभी।
हाँ।
अभी मम्मा दलिया बना रही है, अभी फिर मम्मा फ्रूट लेके आएगी, है ना?
हाँ।
है ना? ठीक है, इधर देखो ना, तो आप बाहर कहाँ देख रहे हो?
हाँ।
कहाँ देख रहे हो बाहर?
मैं बाहर रखा, बाहर बहुत से बर्फ पड़ गई।
बाहर मौसम बहुत अच्छा है।
हाँ।
चलो ठीक है। <coughs> खांसी हो, खांसी अभी मम्मा दवाई देती है, ठीक है, दवाई पी ले पहले, है ना। <coughs> तो अक्षर को भी खांसी हो गई है। तो दलिया भी बन के हो गया है रेडी। तो मैं बना रही हूँ पनीर। पनीर तो मैंने लास्ट वीडियो में भी आपसे शेयर किया था, बट मुझे ना किसी का कमेंट आया था कि मैं इसमें जो विनेगर यूज़ कर रही हूँ वो कौन सा यूज़ कर रही हूँ। तो उन्होंने मुझसे कहा था कि मैं बॉटल शेयर करूँ, तो बस मैं इसीलिए ये शेयर कर रही हूँ ताकि वो इस वीडियो के ज़रिए वो देख सके। तो मैं ये एप्पल का विनेगर यूज़ कर रही हूँ। तो बस मैं ऐसे ही जो है पनीर निकालती हूँ। जितनी क्वांटिटी में दूध लेती हूँ उतनी ही क्वांटिटी में मैं एक्स्ट्रा क्रीम भी लेती हूँ। तो बस ये बन के हो गया पनीर भी रेडी। तो बस अब मैं ना थोड़ा डिफरेंट स्टाइल में जो है आज पनीर की सब्ज़ी बना रही हूँ, तो सोचा चलिए आपसे भी मैं शेयर करती हूँ। तो मैंने यहाँ पे दही के जो है लगभग तीन जो है स्पून जो मैंने ले लिए, इसमें दही के ले लिए हैं। साथ ही इसमें मैंने सारे के सारे मसाले जो थे वो मैंने इसमें मिक्स कर दिए हैं, जैसे धनिया हो गया, ज़ीरा पाउडर हो गया, नमक हो गया, ब्लैक पेपर हो गया, और ये जो मैं नम, मिर्च डाल रही हूँ वो देगी मिर्च हो गई। तीखी मिर्च नहीं है, नॉर्मल ही है क्योंकि बच्चों ने खाना है तो बच्चों के लिए बना रही हूँ, तो हल्का ही मैं इसमें जो है मिर्च को भी रखूँगी। मेरा ना एक्चुअली में गला बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है, तो प्लीज़ उस चीज़ को कीजिएगा अवॉइड। तो मैंने यहाँ पे ना चाट मसाला भी यूज़ किया है एक चम्मच के करीब लगभग। तो बस ये आ, मिक्स कर दिया है सारा मसाला। तो बस अब मैं इसमें ना आ, जो है पनीर के ऐसे छोटे छोटे क्यूब्स जो है कट करके पीसेस इसमें ऐड कर दूंगी, डाल दूंगी। तो अच्छे से इसको मिक्स कर दूंगी। साथ ही मैंने इसमें प्याज के भी जो है हल्के हल्के से जो है पीसेस कट कर दिए हैं क्यूब्स में, तो बस वो भी मैं जो है इसमें ऐड करूंगी और अच्छे से इसको मिक्स करके टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए कम से कम रख दूंगी मैरिनेट होने के लिए।
तो पनीर को भी मैरिनेट कर दिया, साथ ही मैंने प्याज, अदरक, लहसुन और टमाटर ले लिया। तो साथ ही मैंने खड़े मसाले भी ले लिए, जिसमें मैंने आ, मतलब लौंग, इलायची, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, तो ये सारी चीज़ें ले ली। और साथ ही इन प्याज, लहसुन और टमाटर को भी मैंने तीनों को ही ग्राइंड कर दिया। तो ये सारी तैयारी मैंने कर दी थी। बस आ, सिंपल ही है, इतना कुछ खास नहीं हम मैं बना रही हूँ। मतलब आप सब भी बनाते ही हो, तो आप भी मुझे ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आप किस तरह से बनाते हो पनीर। तो मैं जैसे बना रही हूँ तो सोचा आपसे भी मैं शेयर कर लूँ। तो बस दोनों साइड मैंने जो है तेल डाल दिया है। तो मैं थोड़ा सा इसमें हींग यूज़ कर रही हूँ, साथ ही मैंने इसमें जो है खड़े मसाले डाल दिए हैं। तो जब तक ये हल्के हल्के से बस मैं इसको रोस्ट करूँगी। साथ ही मैंने इसमें प्याज लहसुन का जो पेस्ट मैंने बनाया था वो इसमें डाल दिया। तो बस अब मैं इसको हल्का सा ब्राउन करूँगी। तब तक साथ ही मैंने जो पनीर मैरिनेट किया था वो भी हो गया था। तो बस अब मैं उसको फ्राई कर दूँगी हल्का हल्का सा। तो तो आ, मैं इसमें तीन से चार काजू डाल रही हूँ। साथ ही मैंने बनाई थी पुदीने की चटनी। तो मैंने यहाँ पे टमाटर और काजू दोनों ही डाल दिए हैं और थोड़े से जो है मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं हल्के हल्के से। तो मैंने इसमें पहले भी यूज़ किए थे, तो बिल, बिल्कुल अभी थोड़े थोड़े ही यूज़ किए हैं मसाले, क्योंकि जब हमने पनीर को मैरिनेट किया था उस टाइम भी हमने यूज़ किए थे। तो मैंने यहाँ पुदीने की चटनी बनाई थी, तो मैंने एक चम्मच वो इसमें डाला है। तो मैं ना हल्दी डालना भूल गई थी, तो मैंने इस वक्त इसमें हल्दी डाली है, मुझे याद ही नहीं रहा कि मैंने हल्दी डाली भी थी। तो फिर मैंने डाल दी। तो ये टमाटर भी अच्छे से हो चुके हैं। तो बस अब मैं इसमें जो है फ्राई किया हुआ पनीर डाल रही हूँ और साथ ही थोड़ा सा पानी इसमें डाल दूँगी। तो बस इसको 10 मिनट तक पकाऊंगी, जब तक ये पानी पक नहीं जाता है। तो बस ये भी बन के हो गया पनीर अभी रेडी, और ये ना बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था। तो जैसे मैंने पुदीने की चटनी इसमें डाली थी ना, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आ गया था इसका। तो मैंने इसको ट्राई किया है, तो आप भी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी थी। तो चलिए पनीर की सब्ज़ी भी बन के हो गई है रेडी। मैं इसको आपको एक बार इसका मैं आपको फाइनल लुक भी दिखा देती हूँ, तो आप देखिए ये कैसी बनी है। तो इस वक्त बज रहे हैं रात के आ, मतलब पौने नौ होने वाले हैं। तो यहाँ पे ना मुझे ना कूड़ा फेंकने जाना था, तो अंदर ना यक्षित रोए जा रहा था, उसको पता लग गया कि मैं जा रही हूँ, तो बस वो रोने लग गया। तो मैं ना नीचे आई तो मैंने देखा कि यहाँ पे तो आ, मतलब कूड़ा फेंकने के लिए कुछ है ही नहीं है। मैंने सब जगह देखा, फिर देखा कि वो तो उन्होंने ना बाहर वो साइड में रखा था, क्योंकि वो ऑलमोस्ट ना पूरा फुल हो चुका था, तो उन्होंने ना बाहर ऐसे रख दिया था। वो फिर बाहर रख देते हैं, जब ऐसे मतलब कूड़ा जो है फुल हो जाता है तो उसको बाहर निकाल के रख देते हैं।
तो इस वक्त है वेदर ऐसा, मौसम काफ़ी अच्छा है। इस टाइम रात नहीं हुई है। लेटर चेक कर लेती हूँ, कोई पोस्ट आई है, भरी पड़ी है। तो यहाँ पर ये पोस्ट बहुत आती है, letters.
A few moments later.
तो बस अब जो है बच्चों के लिए मैं दूध गर्म करने के लिए आ गई। तो मैं बस कूड़ा फेंक के आ गई थी, तो बच्चे रो रहे थे काफ़ी, अक्षस भी बहुत ज़्यादा ना ऐसे नींद आ रही थी उसको भी। तो बस फटाफट से आके अब मैं दूध गर्म करने लग गई। तो एक्चुअली मैं वैसे तो मैं जो है हल्दी वाला दूध गर्म करके देती हूँ, मतलब हल्दी डाल देती हूँ उसमें, अजवाइन, सौंफ, इलायची, तो ये सब कुछ डाल के ना फिर अच्छे से मैं जो है मतलब गर्म कर देती हूँ। पर आजकल ना यक्षित का ना नया ही मतलब वो है कि वो ना पीता ही नहीं है, पता नहीं क्यों वो छोड़ देता है दूध। तो फिर ना मैंने फिर सोचा कि चलिए मैं ना आजकल उनको वो नहीं देती हूँ। तो बस मैं इसमें जो है खजूर डाल रही हूँ और मैंने दो से तीन इलायची इसमें डाली है। अक्षस खजूर नहीं पसंद करता है तो मैंने ऐसे दूध में डाल देती हूँ ताकि ना उसका मतलब खजूर का असर उसमें दूध में चला जाए, ताकि इसको भी थोड़ा सा उस चीज़ का ना बेनिफिट हो। तो यक्षित तो खा लेता है पर ना अक्षस बिल्कुल भी नहीं खाता है। तो बस दूध हो गया था गर्म बच्चों के लिए। तो बच्चों ने दूध पी लिया था, तो उनको मैंने ना सुला भी दिया था। तो बस मैं यहाँ पे अब जो है थोड़े बहुत बर्तन थे वो धोने आ गई और किचन को क्लीन करने आ गई। तो मेरी जो डेली नाइट रूटीन होती है तो वो मैं ना रात को जब बच्चे सो जाते हैं तो मैं उस टाइम पे सारा किचन क्लीन करके सोती हूँ। वैसे तो मैं साथ साथ करती रहती हूँ क्लीन, बट जो प्रॉपर क्लीनिंग होती है वो इस टाइम पे जब बच्चे सो जाते हैं तो मैं इस टाइम प्रॉपर जो है कर सकती हूँ किचन का काम। तो जब हस्बैंड होते थे तब तो मैं ऐसा करती थी कि हस्बैंड बच्चों को देख लेते थे, तो फिर मैं बाकी का काम ना मतलब आराम से कर सकती थी। तो अभी तो क्या होता है कि मुझ पे सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है, तो बच्चे भी इधर देखने होते हैं, बच्चों के साथ भी है, घर का भी है, तो अकेले ही मतलब ना थोड़ा टाइम अभी ना थोड़ा टफ सा चल रहा है। तो बस अभी बच्चों को भी देखना है, तो इसीलिए ना थोड़ा सा टाइम ना मैनेज नहीं हो पाता है। तो रात को ना मुझे लेट भी हो जाता है कई बार ना, किचन को करना भी ज़रूरी है क्योंकि मॉर्निंग में जब मुझे काम करना होता है उसके लिए मुझे किचन पूरा क्लीन चाहिए।
पूरा का पूरा ना मतलब सारा सामान अपनी जगह पे चाहिए, नहीं तो सुबह सुबह ना काम नहीं होता है। इधर से मुझे बहुत जल्दी भी होती है क्योंकि बच्चों को भूख भी लगती है सुबह सुबह, उनको मतलब कुछ खाने को भी चाहिए, तो जूस भी पीना है उन्होंने, तो बस उस टाइम ना मेरे पास टाइम नहीं होता है। अगर पूरा किचन ना मतलब सामान एक जगह पे ना हो तब तक मेरा काम ही शुरू नहीं होता है और मैं लेट हो जाती हूँ। इसीलिए मैं ना चाहे रात को लेट हो जाए मुझे सोने के लिए, तो मैं सारा किचन को जो है ऐसे क्लीन करके ही सोती हूँ। तो बस यही मेरी नाइट रूटीन है। तो बच्चों ने दूध पी लिया था, वो सो भी गए थे, तो बस यहाँ पे मेरा किचन भी सारा का सारा क्लीन हो चुका है और मैंने भी अपना जो है दूध पी लिया था। तो बस अब मैं भी जो है मतलब किचन के काम से फ्री हो गई। तो इस वक्त बज रहे हैं ग्यारह, बच्चे सो गए हैं। मेरा गला बहुत ज़्यादा बैठा है, तो वो तो काफ़ी देर पहले ही सो गए थे। तो यहाँ पे बज चुके हैं ग्यारह, तो बच्चे सो गए हैं। वो तो वैसे मतलब साढ़े नौ पौने दस बजे तक सो गए थे। तो उसके बाद मैंने अपना किचन का जो भी था काम वो हाँ, मतलब सारा कुछ किया। तो बस अभी मुझे सोते सोते तो अभी मुझे बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा क्योंकि मुझे करनी एडिटिंग, यूट्यूब का काम करना है। तो बस उसमें अभी आराम से एक दो घंटे मुझे लगेंगे, मैं एक डेढ़ बजे तक ही मतलब सो पाऊँगी। तो चलिए ठीक है, आ, मैं इस व्लॉग को करी यहीं पे एंड। I hope ये आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा हो। व्लॉग अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कीजिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए take care, thanks for watching, bye bye, take care guys, bye bye.